तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा जीमेल ओपन है जहाँ पर मैंने typing job के लिए अप्लाई किया था और कंपनी की तरफ से मुझे यहाँ पर मेल आ चुका है। आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, dear Akshay Singh, congratulation, we have finish reviewing your basic information, at this time we would like to invite you to proceed with the process. तो आपको अब यहाँ पर मैं बताऊंगा किस तरीके से आप भी typing work यहाँ पर कर सकते हैं। सो गाइज अगर आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है या फिर रिटायर्ड पर्सन है और घर से बैठकर work from home job करना चाहते हैं अपने स्मार्टफोन के जरिए, तो ये वीडियो आपके लिए रहने वाली है। यहाँ पर मैं आपके लिए एक ऐसी जॉब लेकर आया हूँ जहाँ पर आपको typing work देखने को मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पर आपको कुछ टास्क भी देखने को मिलते हैं जहाँ पर आपकी हंड्रेड परसेंट यहाँ पर अर्निंग होती है। और यहाँ पर मैं बात करूँ अर्निंग की, तो यहाँ पर आप अनलिमिटेड अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो है स्टार्टिंग होती है आपकी डॉलर्स में, जहाँ पर आप डॉलर को आईएनआर में चेंज करेंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा आपको यहाँ पर मिलता है हर घंटे के हिसाब से। तो अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ आपको कमाई किस तरीके से करनी है, कैसे यहाँ पर अपना टाइपिंग का टास्क कंप्लीट करके यहाँ पर अपने बैंक में कैसे विड्रॉल करेंगे, सब कुछ बताऊंगा आपको इस वीडियो में। सो मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखना और जो भी चैनल पर नए आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करके वीडियो को जो से लाइक कर देना। तो अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं आपके काम के बारे में। तो यहाँ पर बेसिकली आपको ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेटर का वर्क देखने को मिल जाता है अपनी ही लैंग्वेज में। अगर आपको हिंदी आती है तो आप यहाँ पर हिंदी में काम कर सकते हैं और इंग्लिश आती है तो हिंदी में। तो यहाँ पर भाषाओं की बात करें तो आप किसी भी लैंग्वेज में यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन की, कौन-कौन कैंडिडेट इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। सो गाइज अगर आपने यहाँ पर टेंथ पास, ट्वेल्थ पास या फिर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो किसी भी तरीके का कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। एज की बात करें तो यहाँ पर आपकी 18 प्लस एज रहनी चाहिए। अगर आप 18 साल के भी हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 65 रहनी चाहिए। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं आपके टास्क के बारे में। तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल्स देखने को मिलती है, जहाँ पर आप अपने इन टास्क को कंप्लीट करके अपने हर घंटे के हिसाब से यहाँ पर काम कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर जो है आपको अपने टाइम के हिसाब से यहाँ पर काम करना है। यहाँ पर आपका कोई भी बॉस नहीं रहने वाला, क्योंकि ये आपकी work from home job है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर जब भी आपको टाइम मिले आप इस काम को करके दे सकते हैं। बट हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, कंपनी यहाँ पर आपको कुछ टाइम देती भी है कि इतने से इतने दिन में आपको ये काम करके उनको दे देना है, वरना आपका जो टास्क है वो किसी और को दे दिया जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर बात कर लेते हैं गाइज आपके टास्क की अर्निंग के बारे में। तो आप यहाँ पर जो है स्टार्ट कर सकते हैं अपने 25 डॉलर पर घंटे के हिसाब से यहाँ पर काम करके, जहाँ पर आपको ट्रांसलेटर का वर्क दिख जाता है और यहाँ पर कुछ ऐसे टास्क भी देखने को मिलेंगे जिसे आप अपने स्मार्टफोन से बहुत ही आराम से घर से बैठकर कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको उसको दिखाने जा रहा हूँ अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। उसके बाद यहाँ पर किस तरीके से आपको मोबाइल से काम करना है वो भी समझाऊंगा। तो बिना किसी देरी के चलते अपनी लैपटॉप और मोबाइल की स्क्रीन में। So without any further ado let's begin. So guys जैसे कि भी आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक मैं अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इजीली चेकआउट कर सकते हैं। जहां पर आपको सबसे पहले अपना अकाउंट क्रिएट करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ईमेल एड्रेस अपना डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देना, देन यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, और यहाँ पर आपको बॉक्स पे क्लिक करके क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर लॉगिन पे जाना है। जैसे आप लॉगिन पर जाओगे यहाँ पर आपको अपना वो ईमेल एड्रेस डालना है, वो पासवर्ड डालना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो गाइज फिर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा जहाँ पर आपको प्रोजेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आपको प्रोजेक्ट करने के यहाँ पर जो है बहुत अच्छी इनकम जनरेट होती है। उसके साथ यहाँ पर आप क्विक टास्क कंप्लीट कर सकते हैं, साथ में डेटा कलेक्शन यानी कि अपने फोन से यहाँ पर टास्क कंप्लीट करके बहुत अच्छी अर्निंग यहाँ पर डेली बेसिस पर कर सकते हैं। अब ये किस तरीके से होगा वो समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज आपको यहाँ पर समझा देता हूँ कि आपको अपनी जो है प्रोफाइल यहाँ पर सबसे पहले मेंटेन करनी है। उसके लिए आपको क्या करना है, साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफाइल वाले सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी लैंग्वेज यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर लेनी है। किस तरीके से करनी है वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, एडिट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपनी लोकल लैंग्वेज यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। जो भी लैंग्वेज आपको यहाँ पर आती है, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, उर्दू, जो भी आती है, ठीक है, आप उस हिसाब से अपनी यहाँ पर लोकल लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी फ्लुएंसी बतानी है, आप अपनी लैंग्वेज कितनी अच्छे से बोल लेते हैं। तो यहाँ पर मैं फ्लुएंट बोल लेता हूँ, तो मैंने यहाँ पर फ्लुएंट पर क्लिक कर दिया है। बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। लिखने में आप कैसे हैं, तो यहाँ पर मैं हिंदी लिखने में बढ़िया हूँ, तो यहाँ पर मैंने एडवांस क्लिक कर दिया, ठीक है। इतना करने के बाद आपको सेव चेंजेस पर यहाँ पर क्लिक कर लेना है। आपकी जो लैंग्वेज है वो यहाँ पर सेव हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, ट्रांसलेशन एक्सपीरियंस यहाँ पर डालना है। यानी कि ट्रांसलेशन एक्सपीरियंस अब क्या होता है वो समझा देता हूँ। यानी कि आपको कौन सी लैंग्वेज ट्रांसलेट करनी आती है, यानी कि अगर आप इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर हिंदी को इंग्लिश में कर सकते हैं, तो वो कौन सी दो लैंग्वेज है जिसे आप करना चाहते हैं ट्रांसलेशन में। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको हिंदी इंग्लिश में कन्वर्ट करनी आती है या फिर इंग्लिश में हिंदी कन्वर्ट करनी आती है तो आपको इस तरीके से सिलेक्ट कर लेनी है। एडिट पे जाएंगे, एडिट पे जाने के बाद यहाँ पर मुझे हिंदी इंग्लिश में कन्वर्ट करनी आती है तो मैं वो कर सकता हूँ यहाँ पर। उसके लिए मैंने क्या किया है, यहाँ पर अपनी हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट की और यहाँ पर अपनी इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया। और उसके बाद अगर आप इसको रिवर्स करना चाहें, यानी कि इंग्लिश को हिंदी में करना चाहें, तो आप उसके लिए इस ऑप्शन को यहाँ पर ऑन कर लेना, ठीक है, रिवर्स ट्रांसलेशन के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर जो देखने को मिल जाएगी प्रोफाइल मेरी दोनों सेट हो चुकी हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने बारे में बताना है, मोर अबाउट मी में जाके। फिर इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल कर लेनी है, ठीक है। तो ये दोनों चीज बहुत मैंडेटरी है, तो आप इसको जरूर से फिल कर लेना, ठीक है। बाकी इसे करो या ना करो वो आपके ऊपर डिपेंड है। बाकी अगर आप कर सकते हो तो ये दोनों चीज जो है अपनी कर लेना, ओके। अब मैं आपको लेकर चलता हूं बैक टू द प्रोजेक्ट की तरफ। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूंगा, प्रोजेक्ट लिस्ट पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन प्रोजेक्ट आपको देखने को मिलती है, जहां पर प्रोजेक्ट वन आपको देखने को मिलता है लॉन्गर कंप्लीट के लिए, जहां पर आपको हाई पेइंग टास्क देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ यहाँ पर आपको क्विक टास्क देखने को मिल जाते हैं, ये अभी अवेलेबल नहीं है, ये आपके day by day new new आते रहते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर डेटा कलेक्शन का वर्क है, जहां पर आप अपने स्मार्टफोन से यहाँ पर काम कर सकते हैं, आईओएस डिवाइस हो या फिर एंड्रॉइड। अब किस तरीके से करना है मैं बताता हूं। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टास्क देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर चार टास्क होते हैं, जिसमें तीन मैं अभी यहाँ पर अप्लाई कर चुका हूँ। किस तरीके से पता करेंगे यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। इस पर हम सिंपली एप्लीकेशंस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चार टास्क मैंने यहाँ पर इनको जो है सिलेक्ट कर लिया था, ओके। अभी मैं इसको बैक लेके चलता हूँ।
और बैक करने के बाद मैं आपको यहाँ पर अच्छे से और भी बिल्कुल क्लियर वे में यहाँ पर समझाता हूँ किस तरीके से आप यहाँ पर कर पाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा, प्रोजेक्ट लिस्ट पे जाऊँगा और यहाँ पर जो है मैंने अप्लाइड कैसे कैसे किया है वो समझा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पच्चीस डॉलर वाला टास्क यहाँ पर जो है किया है। अगर मैं इस काम को कर दूंगा एक से डेढ़ घंटे में तो यहाँ पर मुझे पच्चीस डॉलर मिलेंगे, यानी कि दो हज़ार के अप्रोक्स यहाँ पर मुझे जो है एक टास्क के यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको दूसरा टास्क देखने को मिल जाता है जहाँ पर बीस डॉलर देखने को मिल जाते हैं आपको। अगर आप इस काम को करके देंगे तो आपको यहाँ पर बीस डॉलर मिलेंगे। उसी के साथ यहाँ पर थर्ड टास्क आपको देखने को मिल जाता है जहाँ पर आपको zero point four zero dollar देखने को मिल जाते हैं पर टास्क। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो है टास्क सेलेक्ट करके उस काम को करके दे सकते हैं। अब काम किस तरीके से करना है वो यहाँ पर अच्छे से समझ लीजिए। इस वीडियो को अब अच्छे से एंड तक देखना क्योंकि ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अब क्या करूँगा, जैसे कि मेरे पास ये वाला एक प्रोजेक्ट है तो मैं इसको क्या करूँगा, इसको उठा लेते हैं, ठीक है। शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट है ये, ओके। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है सबसे पहले मैं वो चीज़ बता देता हूँ। तो देखिए अलग-अलग जैसे यहाँ पर टास्क होते हैं उसी हिसाब से यहाँ पर आपको काम करना होता है। किसी टास्क में आपको जो है ऑब्जेक्ट से रिलेटेड वर्क मिलेगा, किसी टास्क में आपको ट्रांसलेशन से रिलेटेड वर्क मिलेगा, ठीक है, यानी कि टाइपिंग का काम मिलेगा। इसी तरीके से ये अलग डिफरेंट टास्क है, तो उसके बारे में यहाँ पर मैं समझाने जा रहा हूँ। तो फाल्कन ऑब्जेक्ट विद डिस्क्रिप्शन यहाँ पर जो है आपको टाइप करना है, यानी कि आपको कोई भी एक ऑब्जेक्ट दे दिया जाएगा। यानी कि फॉर एग्जांपल हम कह लेते हैं कि ये मेरे पास स्पेक्टिकल्स हैं, यानी कि मेरा एक ये चश्मा है, इसके बारे में जो है कंपनी आपसे कुछ दो तीन वर्ड्स लिखवाना चाहती है। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपसे पंद्रह वर्ड्स का कुछ भी जो है इसके बारे में लिखवाना चाहती है, तो ये आपको दे देगी कंपनी के भाई ये फोटो है जो है आपको ना इस ऑब्जेक्ट के ऊपर Videos बनानी है, ठीक है। आप क्या करेंगे, अपनी स्मार्टफोन की हेल्प से इसकी 360 वीडियो बनाएंगे, यानी कि चारों तरफ की आप यहाँ पर जो है इसकी वीडियो बनाएंगे बढ़िया सी, और उसके बारे में यहाँ पर आपको 15 वर्ड यहाँ पर लिखने हैं। कैसे पता चला मुझे मैं बता देता हूं आपको। तो यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ लिखा हुआ है, उसके बारे में आप समझ लीजिए। Do you have access to a mobile phone and interest in videography? Look no further and help us advance AI powered object recognition technology via short video recording. तो यहाँ पर आपको शॉर्ट वीडियो रिकॉर्ड करनी है कि आप 360 इसकी अच्छे से रिकॉर्डिंग कर लो एक दो मिनट की, और वो आपको यहाँ पर सेंड कर दे, कर देनी है। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर 10 वीडियो यहाँ पर डाल दी है 30 मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। वो चीज इन्होंने यहाँ पर बताई है। और जब आप इसकी ये 360 डिग्री वीडियो बना लोगे 10 रिकॉर्डिंग करके, उसके बारे में फिर आपको उस ऑब्जेक्ट के बारे में, फॉर एग्जांपल जैसे ये मेरा चश्मा है, इसके बारे में आपको जो है Appen Mobile यानी कि अपने मोबाइल से अपना डिस्क्रिप्शन यहाँ पर राइट करना है, ब्रीफ यानी कि एक छोटा सा, जिसमें आपके 15 से ज्यादा वर्ड होने चाहिए, ओके। ये हो गया क्लियर। अब कोई लोग कहेंगे कि भाई हमें कैसे लिखना तो आता नहीं है, तो आपको करना ही कुछ नहीं है, आपको सिंपल क्या करना है, गूगल कर लेना है चश्मे के बारे में, ठीक है। या फिर आपको जो है हिंदी में अगर बोलना आता है कि इस चश्मे में क्या-क्या खूबियां हैं, इसके लेंसेज कैसे हैं, तो इसी तरीके से आपको हिंदी में बोल के ट्रांसलेट कर लेना है, और जो भी इंग्लिश में वो ट्रांसलेट होकर आएगा आपको यहाँ पर वो पेस्ट कर देना है। सिंपल वर्क है, ओके। इतना करने के बाद यहाँ पर जो है आपको ईजी क्वालिफिकेशन प्रोसेस देखने को मिल जाता है प्रोजेक्ट से रिलेटेड, जहां पर शॉर्ट टर्म का ये काम रहेगा और अनलिमिटेड अर्निंग पोटेंशियल यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। 10 वीडियो रिक्वायर्ड यहाँ पे है, कम से कम ओनली 10 वीडियो आप यहाँ पर अगर डालते हैं तो यहाँ पर जो है आप सबमिशन करेंगे उसको, जहां पर ये 30 मिनट में आपको ये कंप्लीट करना है डिस्क्रिप्शन के साथ, ठीक है। तो 10 वीडियो यहाँ पर आपको बनाकर डिस्क्रिप्शन लिखकर उसका टाइप कर कर अच्छे से यहाँ पर जो है वापस से सेंड करना है कंपनी को। We are looking for participant who are, अब यहाँ पर कौन कौन कर सकते हैं, जिनकी एज 18 साल की हो या फिर उससे ज़्यादा, have an Android and iOS smartphone with 1080p recording capabilities। तो यहाँ पर जो है आपके पास एंड्रॉयड फोन या फिर iOS device रहना चाहिए जिसमें 1080p की रिकॉर्डिंग होती हो, हाई क्वालिटी की थोड़ी, ठीक है। तो 1080p आपको ईजिली कहीं भी किसी भी स्मार्टफोन में दिख जाती है, ठीक है। तो ये इतना बड़ा इशू नहीं है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जहां पर इन्होंने बताया have access to common everyday project specify in the project page. तो यहाँ पर जब आप इसमें अप्लाई करेंगे तो आपको डेली जो है ना नए नए ऑब्जेक्ट दिए जाएंगे जहां पर आपको इस तरीके से यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो बहुत ईजी जॉब है और आप इसको बहुत ही आराम से यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं the rate displayed in Appen Connect per accept video. तो यहाँ पर जितनी भी आप वीडियो यहाँ पर डालेंगे उस हिसाब से यहाँ पर रेट होंगे, यानी कि अगर मान लो एक वीडियो का एक डॉलर है तो 10 वीडियो के दस डॉलर यहाँ पर हो गए, तो उस हिसाब से यहाँ पर आपका काम रहेगा, ठीक है। तो वो चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई है। अब यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा अप्लाई करने का प्रोसेस भी। अभी मैं इसको बैक लेके चलता हूँ, अब मैं आपको दूसरी जॉब की तरफ लेके चलता हूँ किस तरीके से आपको यहाँ पर काम करना है। फॉर एग्जाम्पल ये ट्वेंटी फाइव डॉलर की आपके पास ये जॉब देखने को मिल जाती है, जहां पर आपका जो काम रहेगा वो 3 टास्क आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, जहां पर आपको 1 से 1.5 घंटा दिया जाता है 3 टास्क कंप्लीट करने का, ठीक है। आपको कुछ जो है टॉपिक्स दिए जाएंगे जिसके बारे में आपको यहाँ पर जो है रिकॉर्डिंग करनी है, ठीक है। एआई से रिलेटेड आपको कुछ टॉपिक्स दिए जाएंगे जहां पर रिकॉर्डिंग का आपका वर्क रहेगा। उसके लिए आपके पास लैपटॉप और पीसी रहना चाहिए, ये उन लोगों के लिए जिनके पास लैपटॉप और पीसी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है जो काम आपका रहेगा वो यहाँ पर इन्होंने अच्छे से बताया हुआ है किस तरीके का आपका यहाँ पर काम रहेगा। तो यहाँ पर जो आपको चैट बॉक्स से रिलेटेड जो है 105 रिकॉर्डिंग दी जाएंगी, ठीक है, 126 रिकॉर्डिंग अलग म्यूजिक की दी जाएंगी। तो इस तरीके से आपको जो है ना बहुत सारी अलग-अलग डिफरेंट रिकॉर्डिंग्स दी जाएंगी जहां पर आपको उसको रिकॉर्ड करना है, ओके। तो ये वाला आपका यहाँ पर काम रहेगा, जहां पर आपकी जो अर्निंग होगी वो पर रिकॉर्डिंग के हिसाब से यहाँ पर रहने वाली है। तो उसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, इसको अच्छे से पढ़ लेना है। जिसके इंग्लिश समझ में नहीं आ रही हो इसको सिंपली कॉपी करना, गूगल ट्रांसलेट पे जाके उसको पेस्ट करके जो है हिंदी में ट्रांसलेट कर लेना, आपको हिंदी में ये चीज़ समझ आ जाएगी। तो गाइज अब मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ आप किस तरीके से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो सिंपली मैं क्या करूंगा, इस पर क्लिक करूंगा, तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी किया हुआ था, तो मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आपको कुछ ऐसा फॉर्म देखने को मिल जाएगा अप्लाई करने के लिए, ठीक है। एक बार मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ क्योंकि मुझे पता है आप मिस्टेक जरूर करोगे, तो इसको एक बार मैं बैक लेके चलता हूँ। तो जैसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे यहाँ पर क्लिक करोगे ना इस तरीके से, तो आपको जो है यहाँ पर नीचे की साइड कॉर्नर में एक अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, उस पर आप अप्लाई कर देना। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको अपनी इंडिया लैंग्वेज में यहाँ पर जो है काम करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिया लैंग्वेज यहाँ पर जो है इन्होंने दिया हुआ है, ये रहा। मैं आपको एक बार हेडलाइंस यहाँ पर करके दिखा देता हूँ, हाईलाइट कर देता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश इंडिया की यहाँ पर जो है काम करना है, जहाँ पर आपको सेंटेंस लिखने हैं 220 दो घंटे के अंदर अंदर, ठीक है। किस तरीके से टाइप करना है वो भी समझाऊंगा। तो यहाँ पर जो है इन्होंने बताया हुआ है लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, 18 ईयर ओल्ड आप जो है यहाँ पर रहने चाहिए या फिर उससे ज़्यादा, और आपके पास एंड्रॉयड और आईओएस डिवाइस यहाँ पर रहना चाहिए, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर इन्होंने बताया है पेमेंट से रिगार्डिंग, पेमेंट कैसा आएगी। The task pay rate can be found in Crowdown gen you will receive the specified pay rate from your task once it completed according to our instruction fully accepted during the quality check phase. तो यहाँ पर आपके काम की क्वालिटी चेक होगी, उसके हिसाब से यहाँ पर जो है अगर आप इस काम को कंप्लीट कर देते हैं जैसा कंपनी ने बताया है तो आपको यहाँ पर पेमेंट मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर एंटायर टास्क जो है आपका not accepted, you will be paid proportionally for each accept recording. For example यहाँ पर आप कोई भी एक रिकॉर्ड करते हैं किसी भी टास्क को, तो आपको जो है ईच रिकॉर्डिंग की यहाँ पर जो है पेमेंट मिलेगी। ओके, वो चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई है। Depending on the task type that you have participated, please note the pay rate displayed represent the total amount of you can earn all accepted recording, the total number of sentence to read not per sentences. तो यहाँ पर जो 220 सेंटेंस आपको देंगे आपको उसको रिकॉर्ड करना है बोलकर, ओके, इस चीज का ध्यान रखना। और उसके बाद 220 सेंटेंस जब आप रिकॉर्ड करके सेंड कर देंगे, फिर उसकी क्वालिटी चेक होगी किस तरीके से आपने अच्छे से बोला है या नहीं, उसके बाद आपको यहाँ पर पेमेंट वो दे दी जाएगी, ठीक है। तो बहुत अच्छा काम है गाइज, यहाँ पर इसको जरूर से अप्लाई कर लेना। अप्लाई करने के लिए अब यहाँ पर काम क्या करना है आपको, सिंपल सा काम है आपका। यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा आपको ब्लैक कलर का, किस तरीके से मैं मोबाइल से करके दिखाऊंगा क्योंकि ये मोबाइल का वर्क है तो हम मोबाइल से अब करके दिखाएंगे। तो अभी मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ। सो गाइस, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है और यही इंटरफेस मैंने अपने मोबाइल में भी ओपन करके रखा हुआ था, तो आप इसको चेकआउट अच्छे से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको अभी अपनी लैंग्वेज यहाँ पर दिखा देता हूँ, इंडिया, और यहाँ पर आप जो है इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा इंडिया और यहाँ पर मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर अप्लाई आपको कैसे करना है वो समझा देता हूँ। तो ये मैंने ऑलरेडी अप्लाइड किया हुआ है इसलिए मेरे को यहाँ पर ऑप्शन नहीं आ रहा, लेकिन मैं आपको अभी दिखाता हूँ बैक करके। तो मैं इसको बैक करूंगा, बैक करने के बाद यहाँ पर जो है मैं अपने इस टास्क पे जाऊंगा और इस पर क्लिक करूंगा, एक सेकेंड, ये थर्ड वाले टास्क पे जाऊंगा और यहाँ पर देखिए ये वाला टास्क मेरे पास है, तो इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो आपको जो है यहाँ पर देखने को मिल जाता है अप्लाई का ऑप्शन। इसी तरीके से आपको उस पर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैं इस पर अप्लाई पर क्लिक करूंगा तो ये मेरा अप्लाई हो जाएगा और उसके बाद आपको जो है वो शो होगा यहाँ पर। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं बैक जाऊंगा एक बार, इसको बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद आपको यहाँ पर अप्लाइड वाले सेक्शन पे जाना है, तो जितने भी प्रोजेक्ट आपने यहाँ पर अप्लाई करेंगे वो आपको यहाँ से दिख जाएंगे, ठीक है। इनको कंप्लीट करने के लिए आपको इस पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पर जो अपना फॉर्म वगैरह फिल करना होगा, किस तरीके से बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, स्टेप्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, उस पर आपको जो है क्लिक करना है स्टेप्स पर, और इन स्टेप्स को आपको जो है फुलफिल कर लेने हैं, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जितने भी स्टेप है ना आपको ये फिल करना है। तो मैं अभी यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपना जेंडर, अपनी डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर जो है आपको बताना है आप इंग्लिश कितने एज से बोलना स्टार्ट किया है। तो आप अपनी वो एज सेलेक्ट कर लेना यहाँ पर एक दो तीन चार साल पाँच, जो भी आपने मतलब कब से भी स्टार्ट किया हो वो यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पंद्रह साल की उम्र में इंग्लिश सीखना आ, मतलब कि सीख लिया था, तो यहाँ पर मैं फिफ्टीन लिख दूंगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पर लिखना है। अगर आपके घर में कोई हाउस होल्ड पेट है तो उसके बारे में बता देना है, तो मैं यहाँ पर नो कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर एक से छः के बीच में यहाँ पर जो है आपको बताना है आपको कितनी लैंग्वेज यहाँ पर जो है बोलनी आती है अपने घर के अंदर। तो यहाँ पर जो है मेरे को एक ही लैंग्वेज आती है, तो मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है number of years you lived in current country, तो यहाँ पर जो है आपको वन सेलेक्ट कर लेना है। हम इंडिया में ही रहे हैं, एक ही कंट्री में, वो चीज़ यहाँ पर बता देनी है। तो अब यहाँ पर जो है नेक्स्ट पॉइंट में आपसे पूछा है how many family members that your aged who would be willing to participate in Appen data collection task. तो अगर आपके घर में से किसी ने भी इसमें टास्क में पार्टिसिपेट किया है उसकी वैल्यू यहाँ पर लिखनी है। तो यहाँ पर अगर किसी ने भी नहीं किया तो आप यहाँ पर ज़ीरो लिख सकते हैं। अगर किसी बहन भाई ने अगर आपका यहाँ पर जो है एपन में पार्टिसिपेट किया है तो आप यहाँ पर उसकी वैल्यू लिख सकते हैं, बहन ने या फिर भाई ने, तो वन टू अपने हिसाब से यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, वरना जीरो लिख देना। उसके बाद यहाँ पर जो है आप किस कंट्री में यहाँ पर जो है बॉर्न हुए थे तो उस कंट्री कौन सी कंट्री में होते थे, तो यहाँ पर आपको सिंपली वन लिख देना है। सेकंड वाली में भी वन लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है इसमें भी आपको वन ही लिखना है। एजुकेशन लेवल यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, आपने हाई स्कूल किया है, ठीक है, या फिर सम हाई स्कूल सेकेंडरी किया है, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना। Bachelor degree, master degree, associate degree, अपने हिसाब से यहाँ पर जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट चलना है। यहाँ पर आपका लिखा हुआ है इन्होंने लिंग्विस्टिक क्वालिफिकेशंस, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। अगर आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप नो क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना। अगर बैचलर डिग्री है तो बैचलर डिग्री पे यहाँ पर आप क्लिक कर देना। अगर आप पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर स्टडिंग आ जाएगा, अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो यहाँ पर कंप्लीट पे इस तरीके से आपको क्लिक कर देना है। ट्रांसलेशन एक्सपीरियंस आपको कितना है, अगर है तो येस करना, नहीं है तो नो कर देना। ट्रांसक्रिप्शन एक्सपीरियंस कितना है, अगर आपको काम चाहिए तो येस ही करना, मैं पहले ही बता रहा हूँ इस चीज़ का, नो करेंगे तो कोई भी कंपनी आपको काम नहीं देगी, तो इन पे येस येस कर देना, इस पर भी आपको येस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको company currently working as C, तो यहाँ पर आपको उस कंपनी की वैल्यू यहाँ पर लिख देनी है। अगर आप कहीं भी किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं तो एक दो तीन जो भी कंपनी की वैल्यू है वो लिख देना है, तो यहाँ पर आपको जीरो लिख देना है, अपने किसी भी कंपनी में काम नहीं कर रहे हैं अभी, ठीक है, आप एज ए फ्रेशर हैं या फिर फ्रेशर आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ओके। उसके बाद लेंथ ऑफ रेसिडेंसी यहाँ पर आपको बताना है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। For how many years you have lived in current company of residence, तो यहाँ पर आपको वन लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च इंजन इवेल्युएटर के बारे में बताना है, तो यहाँ पर जो आपको नो कर देना है, ओके, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे जाना है और यहाँ पर आपको जो है वन सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि इंडिया आपको यहाँ पर जो है टाइप कर देना है, क्योंकि हम इंडिया में ही रहे हैं अपने ज़्यादा टाइम। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको नेक्स्ट वाले इंटरफेस पर लेके चलता हूँ, एक सेकंड। हाँ, उसके बाद यहाँ पर जो है please select which of the following company you are employed by, if you are not employed, if any these please select none. तो यहाँ पर आपको नन सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं नन सेलेक्ट कर लेता हूँ, किसी भी कंपनी में हमने नहीं किया है। Best describe your race ethnicity, तो यहाँ पर जो है मैं इसको क्या करूँगा, अदर्स पे सिलेक्ट कर लूँगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, अदर्स पे आ जाऊंगा इस तरीके से और इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। आपका जो ये पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपके सारे स्टेप छोटे-छोटे यहाँ पर होंगे, तो इनको जो है एक एक करके कंप्लीट कर लेना। फिर आपसे वैलिडेट स्मार्टफोन के बारे में पूछा जाएगा, यानी कि आपके स्मार्टफोन में कौन सा एंड्रॉइड या फिर ओएस है, तो आप उसको चेक कर लेना सेटिंग में जाके और उसके बाद यहाँ पर उसको मेंशन कर देना। आपका ये बस इतना काम हो जाएगा फिनिश। उसके बाद यहाँ पर आपसे जो है क्वालिफाई के लिए पूछा जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको उसको भी कर लेना है। फिर आपको ई साइन डॉक्स यहाँ पर जो है अपने कंप्लीट करके डाल देने हैं, यानी कि आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी ये मांगेंगे वो यहाँ पर आपको दे देना है। देन उसके बाद आपको अपना पेमेंट अकाउंट सेट करना है, यानी कि आप अपना बैंक में कैसे विड्रॉल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, पायोनीर पे अकाउंट अपना क्रिएट कर लेना है। किस तरीके से करना है आप इजीली जाके चेकआउट कर सकते हो यूट्यूब पे, how to create Payoneer account, ठीक है, आपको वहां पर पता चल जाएगा। फिर आप अपने बैंक अकाउंट को उसमें लिंक कर लेना, आपका इतना काम ये फिनिश हो जाएगा। फिर आप अपने इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं स्टार्ट प्रोजेक्ट पे क्लिक करके। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है वो स्टार्ट हो जाएगा। और जैसा मैंने आपको बताया है टाइपिंग का आपको किस तरीके से करना है और जो आपको ऑब्जेक्ट की रिकॉर्डिंग करनी है वो किस तरीके से करनी है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर सारा काम देखने को मिल जाता है, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पर रजिस्टर करेंगे ना, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, रजिस्टर करने के लिए आपको जो है क्या करना होगा, इस पर लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन जैसे आप करेंगे तो आपको ईमेल आ जाएगा, ईमेल पे आएगा आपका कॉन्ग्रेचुलेशन करके, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था। उसके बाद आपको क्या करना है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि मुझे ये ईमेल आया था, तो आपको क्या करना है, देखिए ये जो लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है, डियर अक्षय सिंह कॉन्ग्रेचुलेशन, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है इस तरीके से। फिर अपना आईडी पासवर्ड यहाँ पर डाल देना, आपका जो अकाउंट वो लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मेरा ऑलरेडी लॉगिन है तो मेरा डायरेक्टली यहाँ पर आ चुका है। तो आपको आईडी पासवर्ड यहाँ पर मांगेगा, वो आईडी पासवर्ड आप डाल देना। फिर आपको भी ऐसा इंटरफेस शो होगा। फिर जैसा मैंने आपको अभी वीडियो में बताया आपको सेम वैसे ही करना है। सो गाइज आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आपको मैंने पेमेंट से रिलेटेड और किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है, अपने प्रोजेक्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। माई प्रोजेक्ट पे जाके प्रोजेक्ट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपके प्रोजेक्ट होंगे वो आ जाएंगे जब आप उसमें फॉर्म को फिल कर लोगे, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, वो जब भी यहाँ पर शो होगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर जाके आप अपने हिसाब से टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई कौन कौन से किया आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और उसको जो है आप अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना और फिर इस फॉर्म के बारे में जो है जितनी भी डिटेल्स है वो फिल करके अपने काम को यहाँ से नीचे जाके स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर सिंपल सा काम होना है। और कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
और यहाँ पर जो है Instagram पे आप मुझे डीएम कर सकते हैं, वहाँ पर मैं जाकर आपकी पूरी हेल्प करूँगा। सो गाइज आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलूंगा आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में, सभी के लिए बाय गाइज, टेक केयर, जय हिंद।